जम्मो कश्मीर के श्रीनगर में G20 की टूरिज्म वर्किंग ग्रूप के बैटक से पड़ोसी देश पाकिस्तान और चीन के किनारा कर लेने के बाद भी इस आयोजन पर कोई असर नहीं हुआ G20 समू के बाकी देश इसे लेकर खासा उटसाइद हैं और इस बैटक में भाग लेने के लिए आमेरिका, रूस, ब्रेटेन, कानाडा जैसे दुनिया के सत्रह ताकतवर देशों से करीब साथ डेलिगेट्स बहरत पहुंचे हैं बैटके शीनगर में शेर एक कश्मीर अंतरास्तिय सम्मेलन केंदर में आयोजित हुई जम्मू कश्मीर में इस आयोजन के मायन है इसलिए भी बढ़ जाते हैं क्योंकि आर्टिकल 370 के हटने के बाद यहां आयोजित किया जा रहा यह पहला अंतरास्तिय आयोजन है जहां दुनिया भर से डेलिगेट्स आकर यह देख सकेंगे कि कश्मीर में हाला किस हद तक सामायन है और चीन और पाकिस्तान के इसे बार-बार विवादिक छेतर बताने का दावा कितना आधार हीन है इस आयोजन में दुनिया के बड़े देशों के महमानों का आना कश्मीर पर भारत के फैसले को दुनिया भर से मायनिता के मिलने जैसा है भारत की यह पहल पाकिस्तान के साथ साथ चीन के चेहरे पर एक करारे तमाचे के जैसा है आपको बताते कि पाकिस्तान शुरू से ही कश्मीर में G20 के आयोजन का विरूद करता रहा है वही उसके सहयोगी और दोस्ट चीन ने भी इसे विवादित शेतर में किया जाने वाला आयोजन बताते हुई दूर रहने का फैसला किया था पाकिस्तान ने मुसलिम देशों से भी इस आयोजन से दूर रहने की अपील की थी जिसका बेहद सीमित असर देखा गया केवल तुर्किय और सौधी अरप ने इस आयोजन से दूरी बनाई है लेकिन इन सब के बाद भी जिस तरह से दुनिया के दूसरे देशों ने भारत के आयोजन को हाथो हाथ लिया है यह भारत और किंदर सरकार की विदेश मीति की बड़ी जीर कही जा सकती है